रामसेवक राम की हत्या हुई है और इस हत्या को लिपापोती करने में रोसड़ा के बड़े बड़े अफसर और बड़े बड़े जो यहाँ के नेतागण हैं, वो भी लोग इसमें आएँगे। हम सरकार से मांग करते हैं कि एक दलित परिवार को सीबीआई जाँच की मांग करते हैं।
और जहाँ तक एफआईआर की बात है, थाना जो एफआईआर नहीं किया है, हम लोग एक से दो दिन के अंदर में हम लोग निर्णय ले रहे हैं। अगर थाना एफआईआर नहीं लेता है, हम लोग पूरे शहर में पूरे सहयोगी और बुद्धिजीवियों लोग साथ संपर्क बैठक करके हम लोग चक्का जाम करेंगे कि जब तक वो एफआईआर दर्ज नहीं करते हैं रोसड़ा के ईओ साहब पर और थाना अध्यक्ष पर।
करेंगे। सर्वदलीय हम लोग आंदोलन करेंगे, जितनी भी पार्टी है, चाहे लोजपा हो, जदयू हो, भाजपा हो, कांग्रेस हो, सीपीआई हो, सीपीएम हो, सभी दल मिल करके हम लोग सामूहिक रूप से चक्का जाम करेंगे और कदम कर्मबद्ध आंदोलन करेंगे।
नमस्ते, मेरा नाम राजा है और आप देख रहे हैं रोसड़ा जंक्शन। रामसेवक राम जी को मरे हुए या ये कह सकते हैं रामसेवक राम जी हत्याकांड के कई दिन बीत चुके हैं, लेकिन अभी तक हत्यारों पर किसी भी तरह की कानूनी कार्रवाई नहीं हुई है। रोसड़ा के आम लोग बात कर रहे हैं कि आखिर कब कार्रवाई होगी। हमारे साथ रोसड़ा के विभिन्न दलों के बहुत सारे वरिष्ठ नेता मौजूद हैं। इन लोगों की राय जानते हैं कि क्या इन लोगों को लगता है कि सच में उन उनकी हत्या हुई या हत्या हुई तो कौन किया और हत्या किया तो फिर कार्रवाई कैसे होगी। सबसे पहले लोजपा के प्रखंड अध्यक्ष हैं, क्या सर आपका क्या कहना है?
देखिए, राम सेवक की हत्या हुई है, वह अपने बीमारी से मरा नहीं है, इसलिए जब उसको पकड़ के, जैसा स्टेटमेंट है पेपर और लोगों का, हम देखे नहीं हैं, तो उसमें ये कहा गया है कि राम सेवक को घर से बुलाया गया, किसी ने बुलाया और उसके बाद उसने पुलिस को हैंड ओवर किया।
हम्म, अच्छा, हम्म, हाँ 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 हम्म, हम्म,
इस बीच में अब पुलिस का कहना है कि हमने एक चमेटा नहीं मारा, तो पुलिस मारा नहीं और जो लाया उन्हें पुलिस को दे दिया।
हाँ,
बीच में क्या हुआ ये तो घटनाक्रम कोई देखा नहीं, और इसी बीच में उसको उल्टी होता है, खून का उल्टी होता है।
हम्म,
लोग का प्रशासन कहता है कि उसको शराब पीने की आदत थी और शराब नहीं मिला इसलिए ऐसा हुआ। तो जब शराब पिए हुए वो आया थाना तो उसको तो मशीन लगा करके पहले उसको अरेस्ट करके भेज देना चाहिए था शराबबंदी के कानून के तहत। तो उसको तो लोग रख दिए, अपने सलाखों में रखे, और तब जब हालत ख़राब हुई तो हॉस्पिटल भेज दिए। हॉस्पिटल में उसको फिर समस्तीपुर, दरभंगा, पटना रेफर किया गया। और जैसा उसके पत्नी या उसके बेटे का स्टेटमेंट आ रहा है कि उसे कुछ लिखा लिया जाता है समस्तीपुर में, तो उसका कागज़ छीन लिया जाता है पटना में, धमकाया जाता है।
धमकाया जाता है।
आखिर यह कौन माफिया ऐसा कर रहा है?
हम्म, जांच होनी।
इसकी जांच होनी चाहिए और न्यायिक जांच होनी चाहिए।
हाँ हाँ हाँ
और जो माफिया हो उसको मर्डर, उसको, उसको मर्डर केस में रखा जाए और केस चलाया जाए।
हम्म, बोल रहे हैं कि जांच होनी चाहिए। यही बात विधायक जी भी बोले, यही बात सांसद जी भी बोले और उन्हीं के पार्टी के नेता हैं। क्या सर कब तक जांच होगी?
बंधु, इसमें हम जांच की बात तो हम कह रहे हैं, जो पूरे मामले का, पूरे जितना मामला है, राम सेवक राम जी एग्जीक्यूटिव साहब को थप्पड़ से मारे, उसके बाद जो घटना घटित हुई और उसके बाद फिर उस पर केस होता है और उसे बुला के लाया जाता है, जैसे पूर्व के हमारे साथी बतलाए हैं। तो उस बीच में जो कहानी बनता है, उसके साथ क्या होता है, उनके साथ कितनी भरी मारपीट होती है, क्या होता है, तो यह तो अंधेरे में है। इसीलिए इस पूरे मामले का उच्च स्तरीय जांच होना चाहिए और इसमें जो दोषी हैं उनको जरूर पकड़ा जाना चाहिए, क्योंकि बहुत दोषी बेलगाम हैं और बहुत सारे निर्दोष, लगभग 30-40 निर्दोष हमारे पत्रकार बंधु को भी इसमें पकड़ नाम दे दिया गया है। कहीं न कहीं यह प्रशासन की ज्यादती हम कह सकते हैं, जो पत्रकार बंधु और सामाजिक कार्यकर्ताओं का भी नाम जो वहाँ बीच बिचाव करने के लिए जाते हैं उनका भी नाम दे दिया जाता है। अपने दोष को छुपाने के लिए प्रशासन ऐसा कर रही है। इसकी पूरे मामले की जांच होनी चाहिए, उच्च स्तरीय जांच होनी चाहिए। और हम सांसद और विधायक जी से भी कहेंगे, हमारे ही विधायक हैं, कोई दिक्कत नहीं है, सांसद भी हमारे हैं, हम भी उन कोई दिक्कत नहीं है। हम वो अपनी इच्छा शक्ति को जगावें और इस पर उच्च स्तरीय जांच गठित करवावें, और नहीं तो यह रोसड़ा रामसेवक राम उनको माफ नहीं करेगा, रोसड़ा उनको माफ नहीं करेगा।
क्या सर, आपकी पुलिस पत्रकारों पर केस कर रही है, मार रही है लोगों को, मतलब कब कार्रवाई होगी?
देखिए, अब मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूँ कि चूँकि मैं मतलब विधि जो मैंने व्यवसाय है उससे जुड़ा हुआ मैं एडवोकेट हूँ, सरकार का एडिशनल पीपी भी हूँ, तो एक कानूनी प्रक्रिया है। तो इस प्रकरण का जो है, जो ये प्रकरण शुरू हुआ कहाँ से आखिर? मान लिए कि राम सेवक राम एक सफाई कर्मी मजदूर हैं रोसड़ा नगर परिषद का, और उन लोगों ने भूखे पेट आंदोलन किया कि भाई हमारा जो मजदूरी है बकाया वो हम लोगों को वापस दे दीजिए आप। पूजा है, दिवाली है, छठ है, तो यहाँ के जो स्कूटिव हैं, तो स्कूटिव के द्वारा उन लोगों के साथ अच्छा बर्ताव नहीं करने के कारण विवाद बढ़ा।
बाद में ऐसा आया कि साहब राम सेवक राम ने आवेश में आकर के गलती कर गया, मान लीजिए थप्पड़ कहते हैं चला दिया, ठीक हो सकता इसमें हो सकती है। कोई भी भूखा आदमी किसी पर भी हाथ चला दे सकता है, जब उसका बाल बच्चा भूख से तड़पने लगेगा तो वो कोई भी कदम उठा सकता है। तो खैर जो हो गया उसने गलती में उठा दिया, फिर उसका इतना बड़ा पनिशमेंट नहीं मिलना चाहिए। देखिए अब तक जितने नेता आए, चाहे विधायक आए, एमपी आए, जो भी आए, एमएलए आए, किसी ने इस बात को नहीं रखा। मुझे खेद है इस बात का। सरकार मेरी है, हम जानते हैं, प्रशासन भी हमारी है, हम जानते हैं।
एक मिनट, हम उसमें एक विषय और कहना चाहते हैं, जो पक्ष और विपक्ष, हमारे दल के भी लोग आए, विधायक आए, सांसद जी भी हमारे सहयोगी दल के हैं, वो भी आए, उच्च से उच्च विरोधी दल के भी नेता आए, लेकिन एक बात कहीं न कहीं लग रहा है जो उस राम सेवक राम की मृत्यु होती है, वह हत्या है क्या है, वो बाद का जांच का विषय है, लेकिन उसका केस अभी तक थाना में दर्ज नहीं हुआ है।
तो
हम पक्ष और विपक्ष सभी लोगों को नसीहत देते हैं, सबसे पहले एफआईआर दर्ज होना चाहिए, प्राथमिकी दर्ज होना चाहिए।
देखिए एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड।
अभी तक राम सेवक राम का मृत्यु हुआ या हत्या जो भी हुआ उसका एफआईआर नहीं दर्ज किया गया है। और जबकि हमारे प्रशासन को प्रशासन।
इसके लिए किसको जिम्मेवार मानते हैं? प्रशासन को। प्रशासन को जिम्मेवार।
देखिए मैं अभी जहाँ मैं था फिर वहीं आना चाहता हूँ कि ये हुई राम सेवक राम से गलती हुई तो इसके लिए इतना बड़ा पनिशमेंट नहीं मिलना चाहिए था। तो आखिर ये कहाँ से चला, ये साजिश कहाँ से हुई कि उसके खिलाफ में एक थप्पड़ किसी को आईपीसी की धारा 323 के सिवाय कुछ नहीं लग सकता है। किसी पर थप्पड़ अगर चला दिया गया जो बेलेबल होता है। पुलिस ने अगर एफआईआर दर्ज कराया स्कूटी के द्वारा, हो सकता है गाली दिया हो, घेरा भी हो, ये सभी दफाएं लगेंगे, बेलेबल है। तो आपने एफआईआर दर्ज करके उसको आप पकड़ करके उसको आप बेल आउट कर देते हैं या फिर रिमांड कर देते हैं न्यायालय में, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। प्रशासन, मैं आरोप इसलिए लगाना चाहता हूं कि पुलिस प्रशासन और स्कूटी और कुछ जो तत्व हैं नगरपालिका पर हावी हैं, जो लोग नगरपालिका से बेनिफिट ले रहे हैं अपने मन मुताबिक, इन लोगों को साठ गांठ के तहत, क्योंकि उन लोगों को यह लगा कि एक साधारण अनुसूचित जाति का, मैं वहां आना चाहता हूं कि समाज में निचले तबके को कुचलने का कैसे प्रयास किया जा रहा है।
कि वह तो चमार जाति के थे, अनुसूचित जाति के थे, लोगों ने उसके साथ अन्याय किया।
लोगों ने कि प्रशासन ने?
प्रशासन ने जिन लोगों ने साजिश किया, जिन लोगों ने साजिश करके जो भी लोग हों, उन लोगों ने उसको बहला के फुसला के उसको ले जा करके उसको मार करके उसके छाती पर चढ़ करके हुमच दिया, जिसके चलते उसके ब्लड निकला मुंह से। और इसकी कोई जांच नहीं हुई, कोई कुछ नहीं हुआ। और आज तक मैं भी बोला तो उसके बाद हमारे भाई बोले थे उच्च स्तरीय या जांच करने के बाद जितने भी नेता आए, एमपी एमएलए मिनिस्टर जो भी लोग आए, आपने क्यों नहीं इस बात को रखा कि समाज के वो गरीब तबका निर्धन जो एक सफाई कर्मी है, अनुसूचित जाति से है, उसके साथ इतना बड़ा अन्याय हुआ, उसकी हत्या हो गई और आपने केस दर्ज नहीं किया? किस भाषा से नहीं किया? क्या उसकी पत्नी केस दर्ज नहीं कराना चाहती थी? क्या उसका बच्चे केस दर्ज नहीं कराना चाहते थे? ठीक है, मान लिया, हम इसको भी मान लिए। आखिर उसकी मौत पुलिस के संरक्षण में हुई या नहीं? अगर हुई तो चाहिए सरकार को हम मांग करते हैं कि उसको मुआवजा मिलना चाहिए, उसको मुआवजा मिलना चाहिए, उसके बच्चों को नौकरी मिलनी चाहिए, मिलनी चाहिए, उसकी पत्नी विधवा है उसे पेंशन मिलना चाहिए। तो एक काम नहीं हो रही है, एक दूसरे तरफ लोग इस चीज को मोड़ रहे हैं। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि कोई अगर पेंशन नहीं दे रहा है तो वैसे मुझे सलाह नहीं देनी चाहिए, फिर भी एस सी एस टी का केस दर्ज होना चाहिए और उसको एस सी एस टी केस में अगर उसकी हत्या हो गई है तो उसको आठ लाख से ज़्यादा पैसा सरकार देगी, उसके बच्चे को नौकरी देगी और उसके पत्नी को पेंशन मिलेगा। लोग अंधकार में घूम रहे हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश कुमार ने समाज के इस निचले तबकों के लिए कानून बना दिया है। 2020 में लागू भी हो गया है, इक्कीस से इक्कीस के फरवरी से मार्च से यह लागू हो गया।
कुल मिला कुल मिला के इनका कहना है कि बहुत सारी कानूनन सुविधाएं हैं जो उस परिवार को मिल सकती है, लेकिन बात यह है कि उनको उन तक जाएगा, क्योंकि वो लोग अनपढ़ लोग हैं, सक्षम नहीं है, पैसा नहीं है, खाने का भी लानत है, फिर कोर्ट कचहरी और ये सब कैसे करेंगे। और ये कम्युनिस्ट पार्टी के लोग हैं, ये लोग बोलते हैं कि हम लोग गरीब लोगों की आवाज़ उठाते हैं, उठाते भी रहते हैं। फिर रामसेवक राम में आप लोग क्या किए?
देखिए सर, पहली बात तो जो राम राम जी मृत्यु हुई है, उनको मैं जो रंग पंचायत जो थी चल रहा धरना चल रहा था, उनको हम लोग नज़दीक से देखे ताकि कई बार हम लोग उनको कार्यपालिका पदाधिकारी के पास जाके उन लोग समझौता भी करवाए हैं।
हाँ। अच्छा।
और एक समझौता ऐसा है, इनके मरने से पहले लगभग डेढ़ महीना पहले वो लिखित आवेदन मेरे पास मौजूद है।
हाँ। हाँ हाँ।
उसमें स्पष्ट एन जी ओ है प्रताप सेवा संकल्प और जो स्कूटी साहब के बीच और मजदूरों के बीच एक लिखित एग्रीमेंट बना था कि दस दिनों के अंदर इन लोग पी एफ़ का पैसा और चार महीने की जो बकाया राशि है इनको भुगतान कर दिया जाएगा।
हाँ।
अगर भुगतान नहीं होता है तो आप लोग आंदोलन करने के लिए स्वतंत्र हैं। लेकिन दस दिन की आप जान लीजिए दस दिन के बाद डेढ़ महीना बीत गया उन लोग को नहीं हुआ। और ऐसा हुआ कि इन लोगों को मजबूरन मजबूरन फिर हड़ताल करना पड़ा। और हड़ताल करने के कारण ऐसी ही नौबत आई। हम तो ये कहते हैं कि जो राम सेवक राम ने जो चर्चा चल रहा है जो कुछ वीडियो भी देखें उनको थप्पड़ चला जा रहा है। हम तो अपने जो हम जो समझते हैं कि उनको इतना हैसियत नहीं था कि यो साहब को थप्पड़ चलाते। हमको कहीं ना कहीं इसमें साजिश की बू आ रही है कि किन्हीं न किन्हीं द्वारा इन लोगों को एक मोहरा बनाया गया और ऐसा कांड उनसे करवाया गया। और पूरे मोहरा के आड़ में कोई न कोई ऐसा यहाँ है जो माफिया है जो वो अपने बच गए और उनको बेचारा जो मजदूर थे जो गरीब थे उनको जान से हाथ धोना पड़ गया। हम लोग पूरे कोशिश में हैं और जहाँ तक एफआईआर की बात है थाना जो एफआईआर नहीं किया है हम लोग एक से दो दिन के अंदर में हम लोग निर्णय ले रहे हैं। अगर थाना एफआईआर नहीं लेता है हम लोग पूरे शहर में पूरे सहयोगी और बुद्धिजीवियों लोग साथ संपर्क बैठक करके हम लोग चक्का जाम करेंगे कि जब तक वो एफआईआर दर्ज नहीं करते हैं रोसड़ा के ईओ साहब पर और थाना अध्यक्ष पर तब तक हम लोग चक्का जाम की समाप्ति नहीं करेंगे। ये हम लोग का काम है और हम लोग ये कर।
मतलब निर्णय ले लिए हैं आप लोग।
राम सेवक राम का हत्या हुई है। एक साजिश के तहत राम सेवक राम की हत्या हुई है और इस हत्या को लिपापोती करने में रोसड़ा के बड़े बड़े अफसर और बड़े बड़े जो यहाँ के नेतागण हैं वो भी लोग इसमें आएँगे। हम सरकार से मांग करते हैं कि एक दलित परिवार को सीबीआई जांच की मांग करते हैं।
हाँ सीबीआई जांच की मांग कर रहे हैं। आप सरकार के सहयोगी हैं, आपका क्या कहना
देखिए राम सेवक राम जी का मृत्यु जो हुआ या प्रशासन की यह कमी है। अगर प्रशासन इनको अपने अंदर रखते और उनको देख रेख करते तो इनकी मृत्यु नहीं होती। तो ये तो साजिश हुआ है। अब उस कारण से उसकी मृत्यु हो गई, ठीक। तो हम प्रशासन, पदाधिकारी, नेता, इनको बैठ के देख के इसको जल्दी डिस्पोजल करके रास्ता को शांतिपूर्वक निकाल देना चाहिए कि आए दर्शन किए चलिए, ये कौन बात हुआ? इसकी समाधान आप लोग को करना चाहिए ना। ये हो, होता कहाँ? वो लोग हम सुने चक्का जाम करने वाला है, हैं? निर्दोष लोगों को ऊपर केस हो गया है, हैं? उस दिन चुनाव था, वहाँ वोटिंग में वो आदमी आ उसका केस में नाम है। तो ये सब नहीं ना होना चाहिए। अब बेचारा मर गया, गरीब परिवार का लोग, तो प्रशासन को बैठ के इसको सम, समाधान निकाल देना चाहिए। मरने वाला तो चला गया, अब उसको कुछ रास्ता निकालना जाना चाहिए।
कुल मिला के यहाँ विभिन्न दलों के वरिष्ठ नेता जिनकी रोसड़ा में काफ़ी इज्जत है, लोग इनको मान सम्मान देते हैं, इन लोगों की बातों को समझते हैं।
इन लोगों का एक सुर में कहना है कि रोसड़ा प्रशासन से चूक हुई है या गलती हुई है या कहीं ना कहीं वही सीधे तौर पे दोषी है। और इन लोगों का कहना है कि अगर अगले दो तीन दिन में अगर रामसेवक राम जी के हत्यारों को सजा दिलाने की ओर कोई प्रयास प्रशासन के द्वारा नहीं की जाती है, निर्दोष लोगों को नहीं छोड़ा जाता है, तो सब लोग मिल करके रोसड़ा में चक्का जाम करेंगे, आंदोलन का रास्ता अख्तियार करेंगे।
सर्वदलीय आंदोलन करेंगे। सर्वदलीय हम लोग आंदोलन करेंगे, जितनी भी पार्टी है, चाहे लोजपा हो, जदयू हो, भाजपा हो, कांग्रेस हो, सीपीआई हो, सीपीएम हो, सभी दल मिल करके हम लोग सामूहिक रूप से चक्का जाम करेंगे और कदम कर्मबद्ध आंदोलन करेंगे, संघर्ष करेंगे जब तक मैंने फैसला नहीं होगा।
हाँ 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 हाँ, बहुत कम मौका आता है कि सभी दल के लोग एक मंच पर आकर एक सुर में बोलें कि रोसड़ा प्रशासन गलत है और वो कार्रवाई नहीं कर रही है, रामसेवक राम के हत्यारों को, निर्दोषों को फंसा रही है और हम लोग चक्का जाम करेंगे, आंदोलन करेंगे। ये खबर देखने के बाद कहीं ना कहीं रोसड़ा प्रशासन को चेत जाना चाहिए और जल्द से जल्द कोई ना कोई एक्शन लेना चाहिए ताकि इस तरह की नौबत नहीं।